जहां एक तरफ CM योगी महिलाओं बच्चियों की सुरक्षा को लेकर बड़े-बड़े दावे कर रही है तो वहीं पुलिस कर्मी ही इन आदेशों की धजियां उड़ाते हुए दिखाई दे रही है बहराईच के पयागपुर की जाबाज पुलिस के बाहदर पुलिस कर्मीयों का ऐसा ही कारनामा सामने आया है जहां जमीन के मामले में किशोरियों के साथ सिपाहियों ने गंदी-गंदी गालियां दी जिसके विरोध में आधा दर्जन महिलाओं ने डियम कारले पहुँच कर पुलिस पर गंभीर आरूप लगाए पीड़त का आरूप है कि गिराम प्रधान के इशारे पर सिपाहियों ने अबधरता की साथी पीड़त लड़की ने सारवजनिक शोचाले की जमीन को प्रधान द्वारा हडपने की कोशिच का आरूप भी लगाया है इतना ही नहीं विरोध करने पर प्रधान ने पुलिस भेज कर दवाब बनाया आरूप है की तीन सिपाहियों और एक दरूगा ने किशोरियों को भद्दी भद्दी गालियां दी वहीं पीड़त किशोरी ने रो रोकर अपना दर्द बाया किया करते हैं महिलाओं कि यहीं जत होती है वही पीडत लड़कियों और ग्रामीडों ने जिला अधिकारी से पुलिस कर्मियों और प्रधान की शिकैद की इसके साथी सम्मान पर चोड से आहद किशोडी ने मुखे मंतरी यूगिया धितना से गोहार लगाई है और ऐसे पुलिस कर्मियों के खिलाफ सख्त कारवाई की मंगी है बता दें कि किशोरीों ने पयागपुर पुलिस के दरोगा हरिश्चंद सिपाही अमित सिंग, सुनिल सिंग और शिव कुमार यादव पर अबदर्ता करने का आरूप लगाया है। महिलाओं ने अबदर्ता करने का पुलिस करमियों पर आरूप लगाया है। लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि जब रक्षक ही भक्षक बन जाएगा, तो आम इंसान अपनी फर्याद लेकर कहा जाएगा। जो पुलिस रक्षा के लिए बनाई गई है, जब वही लोगों के साथ ऐसा वेवार करेगी, तो कैसे लोग पुलिस पर भरोसा करेंगे।